नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि dysmen tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, dysmen tablet को कैसे लेना चाहिए और dysmen tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि dysmen tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। डिस्मेन एक ब्रांड नेम है। dysmen tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। dysmen tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन डाइसाइक्लोमिन 10 mg और मेफनामिक एसिड 250 mg होता है। dysmen tablet का उपयोग मुख्य रूप से पेट दर्द को ठीक करने के लिए dysmen tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा पथरी का दर्द होने पर और महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए dysmen tablet का उपयोग किया जाता है। dysmen tablet पेट के दर्द को ठीक करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में dysmen tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में dysmen tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, चक्कर आना, सीने में जलन होना, दस्त होना, नींद आने में परेशानी होना, कब्ज होना, बदहजमी होना और मुंह में सूखापन होना आदि साइड इफेक्ट्स dysmen tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि dysmen tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। dysmen tablet को खाना खाने के बाद या थोड़ा बहुत कुछ खाने के बाद ही लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर dysmen tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। dysmen tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि dysmen tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर dysmen tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए यदि किसी व्यक्ति को किडनी या लिवर की कोई गंभीर बीमारी है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। dysmen tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि dysmen tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को चक्कर आ सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए dysmen tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। dysmen tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में dysmen tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को dysmen tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका dysmen tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।